तो दोस्तों आपका ट्रावले इंफॉरेंट टैडिशन के ने धा में बहुत-बहुत सौगत है दोस्तों आज मैं आपको पत्ना रिंग रोड की जानकारी दूंगा दोस्तों पटना में छे लेन रिंग रोड का निर्मान सुरू हो चुका है इसमें जमीन अधिकरहन का काम भी तेजी से पूरा हो रहा है और यह लगबर-लगबर 137 किलोमेटर तक कबर करेगा दोस्तों इसकी संभावना 2025 तक जताई जा रही है जो आम जनता के लिए इसे खोल ले जाने की उस्तों रिंग रोड की पैकेज 2 में गंगा नदी पर दिगवारा सेरपूर पूल का करीब 15 किलोमेटर लंबाई में करीब 5000 करोड रुपए की अनुमानित लागत से निर्मान एजिंशियों को नया टेंडर के माध्यम से इसे सुरूख किया जाना है दोस्तों राजधानी पतना को बहतर कनेक्टिविटी देने के लिए करीब 140 किलोमेटर लंबाई में 6 लेन के पतना रिंग रोड का निर्मान हो रहा है इस कड़ी में फिलहाल पतना रिंग रोड पैकेज वन में राम नगर से कन हौली तक 6 लेन सड़क का निर्मान प्रक्रिया शुरू हो रहा है लेकिन फ्लाई एस की कमी से काम पर असर भी पढ़ रहा है इससे सड़क निर्मान का काम लगवले 50 प्रतीशत भी कम हुआ है पहले फेज में सड़क का पूरा काम का लक्ष मांच 2023 तक रखा गया था लेकिन हम इसे बढ़ाय जाने की संभावना है दोस्तों फ्लाई एस की जो कमी है उससे क्या फर्क पढ़ रहा है इसके बारे में मैं जानकारी दे दूँ दोस्तों सड़क निर्मान के लिए फ्लाई एस की उपलपिता के लिए NHAI की ओर से NTPC बिजली प्लांट को पत्र भी लिखा गया है सड़क में नीचे का लेयर त्यार करने में फ्लाई इसकी उप्योग किया जाता है विट्टी की कमी को लेकर इसका इस्तमाल होता है बीटा से सर मेरा के बीच बनी सड़क में कन हॉल से राम नगर के बीच सिक्स लेन सड़क बनाने का काम NHAI के जिम्में है दोस्तों सड़क के दोनों किनारों पर तीन फुट उची बाउंडरी बनानी है ताकि सड़क किनारे अतिक्रमन नहीं हो साथ ही सड़क पर अचानक आने वाले जानवर दुरगटना से भी बच सके दोस्तों इसके अलावा सेरपूर वद दिगवारा के बीच जमी नदिगरहन का काम बहुत तीज गती से बढ़ रहा है दोस्तों पैकेस दो में गंगा नदी पर दिगवारा सेरपूर पुल का करीब 15 किलोमेटर लंबाई में करीब 5000 परोड रुपे की अनुमादित लागत इसमें जिताई जा रही है जो कि टेंडर के माध्यम से पूरा किया जाना है इसमें 9 किलोमेटर जो पुल है कि लंबाई रहेगी और सेरपूर पर दिगवारा दोनों साइड में 6 किलोमेटर का एप्रोच रोड भी बनेगा और सेरपूर साइड में एप्रोच रोड को कन हॉल से जोड़ा जाएगा इसके लावा दूस्तों सेरपुर से दिगवारा की बीच बनने वाला पुल में लगबग आट किलोमीटर का हिश्चा गंग हारा इलाके में बनाना है दूस्तों इसके लावा लगबग 90 हेक्टेर की जमिन की जरुवत अबी और भी है जो इस में दोस्तों एप्रोच रोड वह पूल निर्मान के लिए लगबग 90 हेक्टार की जमीन अब की जो अमंटन है वह होनी है इसमें पटना साइड में लगबग लगबग 70 हेक्टेर जमीन चाहिए और दिगवारा साइड में लगबल लगबग 20 हेक्टेर जमीन की आवशकता पड़ेगी और पटना साइड में जमीन अधिकरहन के एवज में लगबग 12 क्रोड मुआपजा देना है दोस्तों इसके अलाव दोस्तों पटना जिले के सेरपूर, खासपूर, बलवा, रामपूर, जगलिया, मांगरपाल, दियारा, संकरपूर, पट्टी वा गंगहारा के अलावा सारन जिले के सैदपूर, दिगवारा, मीरपूर, बुहाल, गाउंसे होकर या पुल दोस्तों गुजरेगी इसके अलावा दोस्तों बीटा से बिल दा रिचक तक ये सड़क जाएगी दोस्तों करीब 38 किलोमेटर में रामपूर, पटना रिंग रोड पैकेज बनाने की जो सुरुवाद बीटा कन हूल से हुई है जो की बीटा से ये सड़क उमहारार और मसोडी के बीच बेल दक रिचक बन जाएगी दोस्तों बीटा समरे रावद के साथ भाग से इस नई सड़क कच्ची दरगा तक जाएगी और कच्ची दरगा से बीटपूर तक गंगा नदी पर बन रहा उल इसका हिस्सा होगा और इसे सेरपूर से एक सड़क बीटा तक भी जोडने की सरकार की योजना है इसके लाव दोस्तों बीटा समरे रा जो एनच 78 बोलते हैं और प्रस्तावित औरंगा बाद दरबंगा भारत माला कोरिडो रामनगर में पटना रिंग रोट से जोड़ा जाएगा इसके साथ ही दानापूर के सेरपूर में सारण के दिगवारा के बीच गंगा पर नया भूल बनेगा और गंगा नदी के उत्तर की तरफ रिंग रोट से वैशाली को फोर लेन कनेक्टिविटी मिलेगी दोस्तों बता दें कि बक्तियारपूर ताजपूर रास्ते आने वाले लोगों के लिए NH-103 से चक सिकंदर और ताजपूर हाजीपूर रोड के वैशाली जाना भी इसके बाद आशान हो जाएगा दोस्तों इसके अलावा सरकार की जो योजना है कि पटना के थर्च पर लगबग लगबग पांच नए सहर जो इनमें रिंग रोड बनाने की कवायद जारी है उनमें प्रमुक हैं दोस्तों गया भागलपूर मुझभरपूर जबकि बाकी दो सहर में भोजपूर कटिहार ब इसे जब राज सरकार इसे अनुमादीत करने के बाद इसे मंजोरी के लिए खिंदर सरकार बेजने के भी कवायद सुरू हो जाएगी आने वाले दिनों में दोस्तों पटना की तर्च पर लगबग बिहार की पांच से साथ ऐसे सहर होंगे जिनको रिंग रोड मिलेगा आसा है दोस्तों आपको हमाई जनकारी पुशन दाए होगी आपका बहुत बहुत दन्यवाद